Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं देश में पाँच साल में 3.5 लाख फर्जी आधार बने। देश में साल 2021 तक 128 करोड़ निन्यानवे लाख आधार कार्ड बन चुके हैं। आरटीआई से खुलासा हुआ है कि पिछले पाँच साल में बने आधार कार्ड में three double five double eight four फर्जी हैं। इन्हें unique identification authority of India ने निरस्त कर दिया है। इनमें 10 से बारह हजार आधार कार्ड मध्य प्रदेश के थे। तीन लाख से ज़्यादा आधार कार्ड डुप्लीकेट और मल्टीपल। आरटीआई एक्टिविस्ट चंद्रशेखर गौड़ ने यूआईडीएआई से मल्टीपल और डुप्लीकेट संबंधी जानकारी पूछी थी। उन्होंने बताया गया कि उन्हें बताया गया है कि देश में पिछले पाँच साल में three double five double eight four Aadhaar card duplicate और मल्टीपल मिले, जिनमें निरस्त किया गया। डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एवं टेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी निकुंज श्रीवास्तव का कहना है कि इस आधार का काम यूआईडीएआई देखता है। राज्य सरकार का तो सिर्फ इसमें टेक्निकल सपोर्ट सपोर्ट रहता है। वहीं यूआईडीएआई के भोपाल स्थित ऑफिस से इस बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है। fake aadhaar card में भी मिला फर्जी ID proof. Fake Aadhaar card में हर एक डिटेल जैसे नाम, घर का पता, date of birth, virtually ID सही नहीं थी। जब fake aadhaar card का नंबर यूआईडीएआई की साइट से वेरीफाई किया गया, जो यूआईईडी और यूआईईडीएआई के डाटाबेस से मैच नहीं हुआ। जुलाई के आखिरी तक 63.55 crore Aadhaar updates. Ministry of electronics and ITI के अनुसार 2022 में जुलाई के महीने तक देश में 1.447 करोड़ लोगों ने अपना आधार कार्ड अपडेट करवाया है। इसके लिए लोगों ने आधार केंद्रों और ऑनलाइन आधार अपडेट पोर्टल की मदद ली। जुलाई के अंत तक 63.55 करोड़ लोगों ने अपने आधार कार्ड का डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक डिटेल अपडेट करा चुके हैं। कई योजनाओं में आधार कार्ड का अहम रोल। एलपीजी, मनरेगा और नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम समेत कई योजनाओं का लाभ लोगों तक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए पहुंचाने में आधार का अहम रोल है। देश भर में जुलाई 2022 में 12,511 करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन आधार पेमेंट ब्रिज के माध्यम से किया गया। जुलाई में आधार के जरिए 22.84 करोड़ रुपए और ई केवाईसी ट्रांजैक्शन किए गए। आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम और माइक्रो एटीएम नेटवर्क के माध्यम से 1507 करोड़ रुपए में रुपए के बैंकिंग ट्रांजैक्शन हुए। Aadhaar card. Aadhaar card हमारे देश में एक ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है। इसे सभी जगह आईडी प्रूफ के रूप में स्वीकारा जाता है। हम बिना किसी जांच के किसी भी आधार नंबर को सही मान लेते हैं। UIDAI का कहना है कि हर बारह डिजिटल वाला नंबर आधार नहीं होता। कोई आपके आधार कार्ड का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहा। आधार कार्ड में आपके नाम, पता और फ़ोन नंबर से लेकर फिंगरप्रिंट तक की जानकारियाँ रहती हैं। अगर आपके ये अगर आपको ये डर सता रहा है कि आपको आधार का कोई गलत इस्तेमाल कर रहा है तो आप खुद घर बैठे इसे चेक कर सकते हैं। UIDAI की ऑफिशियल साइट पर आप ऑनलाइन घर बैठे चेक कर सकते हैं कि आपके आधार नंबर का कब और कहाँ इस्तेमाल हुआ है। ये है इसकी प्रोसेस। सबसे पहले आधार का वेबसाइट या इस link U I D A I dot government dot in पर जाना होगा। यहाँ आधार सर्विस के नीचे नीचे की तरफ aadhaar authentication history of option मिलेगा, इस पर आप क्लिक करें। यहाँ आपको आधार नंबर और दिखाई दे रहा है कि सिक्योरिटी कोड को डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आधार से लिंक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और वेरिफिकेशन के के लिए ओटीपी आएगा। यह ओटीपी डालकर सबमिट पर क्लिक करें। इसके बाद आपको ऑथेंटिकेशन टाइप और डेट रेंज और ओटीपी समेत मांगी गई सभी जानकारियाँ भरनी होगी। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके सामने लिस्ट आ जाएगी, जिसमें पिछले छः महीनों में आधार का इस्तेमाल कब और कहाँ हुआ, इसकी गलत इस्तेमाल होने पर कर सकते हैं शिकायत। रिकॉर्ड देखने पर यदि आपको लगता है कि आधार कार्ड का गलत इस्तेमाल किया गया है तो आप इस तुरंत इसकी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। आप टोल फ्री नंबर 1947 पर कॉल या help at the rate U I D I dot government dot in पर ईमेल करके शिकायत दर्ज कर सकते हैं या फिर U I D I dot G O V dot in file complaint link पर ऑनलाइन शिकायत भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.